Hello everyone, Prakriti prem institute में आप सभी का स्वागत है और आज हम लेकर आए हैं अष्टछाप के कवियों के बारे में कुछ जानकारी जो आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है कि अष्टछाप में विट्ठलनाथ के कौन-कौन से शिष्य थे और वल्लभाचार्य के कौन-कौन से शिष्य थे। ठीक है, उनका जन्म और मृत्यु के सन, ठीक, और उनका जन्म स्थान। चलिए तो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि अष्टछाप की स्थापना गोस्वामी विट्ठलनाथ ने सन पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी। ठीक है, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि अष्टछाप की स्थापना किसने की थी, तो गोस्वामी विट्ठलनाथ ने की थी। कौन से सन में की थी, तो पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में की थी। ठीक है, आगे देखते हैं, इसको चार वल्लभाचार्य और चार विट्ठलनाथ के शिष्यों को मिलाकर बनाया गया था। तो ये कितने हो गए थे, चार वल्लभाचार्य के हो गए थे और चार विट्ठलनाथ के शिष्य हो गए थे। तो टोटल कितने हो गए थे, आठ हो गए थे, जिन्हें क्या कहा जाता है, अष्टछाप कहा जाता है। ठीक है, चलिए तो अब जान लेते हैं, एक तरफ आपका हमने लिखा हुआ है कवि और दूसरी तरफ है उनका जन्म और मृत्यु। फिर गुरु तो जो वल्लभाचार्य हैं तो उनके सामने वल्लभाचार्य के शिष्य रहेंगे, विट्ठलनाथ हो उसके सामने विट्ठलनाथ के शिष्य रहेंगे। ठीक है, और उनका जन्म स्थान। चलिए तो बढ़ते हैं आगे, देखते हैं, ये रहे। ठीक है, तो पहला है कुंभन दास। कुंभन दास का जन्म चौदह सौ अड़सठ ईस्वी और मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी। ठीक है, गुरु कौन है, वल्लभाचार्य हैं। कुंभन दास का जो जन्म स्थान है वह जमुनावती उत्तर प्रदेश में है। ठीक है, फिर है सूरदास। सूरदास का जन्म चौदह सौ अठहत्तर, मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी है। गुरु इनके वल्लभाचार्य हैं, जन्म स्थान सीही उत्तर प्रदेश है। ठीक है, फिर हैं परमानंद दास। परमानंद दास का जन्म चौदह सौ तिरानवे ईस्वी है, गुरु वल्लभाचार्य हैं, जन्म स्थान कन्नौज उत्तर प्रदेश। ठीक है, फिर हैं कृष्णदास। कृष्णदास के जन्म चौदह सौ छियानवे और मृत्यु पंद्रह सौ अठहत्तर ईस्वी है और इनके गुरु भी वल्लभाचार्य जी हैं। ठीक है, इनका जन्म स्थान है चिलौतरा गुजरात में। ठीक, आगे बढ़ते हैं और विट्ठलनाथ के शिष्यों के बारे में जानते हैं। तो जो विट्ठलनाथ के शिष्य हैं उसमें है, उसमें दिया है गोविंद स्वामी। गोविंद स्वामी जन्म पंद्रह सौ पाँच, मृत्यु पंद्रह सौ पिचासी ईस्वी है। गुरु आपको बताया विट्ठलनाथ है। गोविंद स्वामी का जो जन्म स्थान है वो आंतरी है राजस्थान में। ठीक है, फिर है छित स्वामी, पंद्रह सौ पंद्रह जन्म स्थान है, जन्म है और मृत्यु है पंद्रह सौ पिचासी। गुरु विट्ठलनाथ हैं।
ठीक है, छित स्वामी का जन्म जो है, जन्म स्थान बताया गया मथुरा और मथुरा उत्तर प्रदेश में, ठीक है। चतुर्भुज दास हैं जिनकी जन्म 1530 मृत्यु पंद्रह सौ ईस्वी है, गुरु इनके विठलनाथ हैं, ठीक है। चतुर्भुज दास का जो जन्म स्थान है वो है जमुनावती उत्तर प्रदेश में, ठीक है। फिर है नंददास। नंददास का जन्म 1533 मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी है, गुरु विठलनाथ हैं, ठीक है। इनका जो जन्म स्थान है वो रामपुर उत्तर प्रदेश है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब इनको हम ट्रिक के माध्यम से याद कर लेते हैं, ठीक है। तो चलिए पहली ट्रिक है बल्लभ कुंभ का सुर परम कृष्ण की याद दिलाता है। आपको ये ट्रिक बस दो बार देखनी है। क्या कहना है कि बल्लभ कुंभ का सुर, बल्लभ कुंभ का सुर परम कृष्ण की याद दिलाता है, ठीक है। अब इसी में हमें अब प्राप्त हो जाएगा बल्लभ यानी वल्लभाचार्य, ठीक है, बल्लभ यानी वल्लभाचार्य। अब वल्लभाचार्य के जो चार शिष्य थे उनको कैसे याद रखना है, तो ट्रिक में दिया हुआ है। कुंभ यानी कुंभ से हो गया कुंभन दास, ठीक है, किसके शिष्य हैं? वल्लभाचार्य के, ठीक है। सूर से हो गया शूरदास, ठीक, सूरदास। परम से हो गया परमानंद और कृष्ण से हो गया कृष्णदास, ठीक है। तो वल्लभाचार्य के जो चार शिष्य हैं वो कौन कौन है? कुंभनदास, शूरदास, परमानंद और कृष्णदास। तो देखिए कितना आसान हो गया ट्रिक के माध्यम से, ठीक है। बाकी को साइलेंट कर देना। चलिए अब ये तो हो गए वल्लभाचार्य के, ठीक है ना। अब हमें विट्ठल का याद करने हैं, चलिए तो देखते हैं विट्ठल के लिए भी। तो यह है विट्ठलनाथ के शिष्यों को याद करने की ट्रिक। क्या करना है? बैठो गोविंद छत पे चतुर्नंद हैं। क्या कहना है आपको कि बैठो गोविंद छत पे चतुर्नंद हैं, ठीक है। पे और है को साइलेंट कर देना है, ठीक है। बैठो से हो गया आपका विट्ठलनाथ, ठीक है। और विट्ठलनाथ कौन है? ये तो गुरु हैं। अब इनके चार शिष्य हैं, वो ट्रिक के माध्यम से देखते हैं क्या है। गोविंद से हो गया गोविंद स्वामी, छत से हो गया छित स्वामी, चतुर से हो गया चतुर्भुज दास और नंद से हो गया नंददास। तो देखो कितनी ही सरल ट्रिक के माध्यम से आप लोग इन नामों को याद रख सकते हैं कि कौन से गुरु के कौन कौन से वो चार शिष्य हैं, ठीक है। और इनका हमने आपको बता ही दिया है, इनके जन्म और मृत्यु और जन्म स्थान जो है इनके हमने आपको बता दी हैं, ठीक है। तो इसी के साथ हम आज आप लोगों से विदा लेंगे। नेक्स्ट वीडियो लेके फिर उपस्थित होंगे, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू, नमस्कार।